IAS IPS बनना देश के करोड़ों नौजवानों का सपना होता है। वैसे तो सिविल सर्विसेज में जाने के लिए यूपीएससी परीक्षा क्लियर करनी होती है, जिसके तहत प्री, मेंस और इंटरव्यू निकालना होता है। लेकिन परीक्षा निकालने के बाद कैंडिडेट सीधे IAS IPS नहीं बन जाते हैं, बल्कि उन्हें कुछ सालों की कठिन ट्रेनिंग के बाद पोस्टिंग दी जाती है। आज हम आपको बताएंगे कि आईपीएस ऑफिसर की ट्रेनिंग कैसे होती है, कहां पर उन्हें प्रशिक्षण देकर आपके जिले का एसपी बनने के लिए तैयार किया जाता है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि और भी रोचक जानकारियां आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। बता दें कि यूपीएससी परीक्षा क्लियर करने वाले सभी सर्विसेज के कैंडिडेट्स को शुरुआत में मसूरी स्थित लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय प्रशासन अकेडमी में ट्रेनिंग दी जाती है। शुरुआत में 3 महीने का फाउंडेशन कोर्स होता है, जिसमें सेवाओं से जुड़ी बेसिक्स सिखाई जाती है। इसके बाद आईपीएस अफसरों को हैदराबाद स्थित सरदार वल्लभ भाई पटेल नेशनल पुलिस अकेडमी में आगे की ट्रेनिंग के लिए भेजा जाता है, जबकि आईएएस अफसर LBSNAA में ही अपनी ट्रेनिंग जारी रखते हैं। SVPNPA में आने के बाद ट्रेनी आईपीएस अफसरों को 11 महीने का कठिन प्रशिक्षण दिया जाता है। इस दौरान उन्हें कुछ अनिवार्य विषयों को कवर करना होता है, जिससे वह शारीरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ रहें। इनमें शारीरिक फिटनेस के लिए PT, gym, race, sports, athletics, तैराकी, घुड़सवारी, योग, फील्ड क्राफ्ट, मैप रीडिंग समेत कई एक्टिविटीज में भाग लेना होता है। इसके अलावा सांस्कृतिक कार्यक्रमों में भाग लेना भी अनिवार्य होता है। 11 महीनों की ट्रेनिंग के बाद कैंडिडेट्स को 6 महीने के लिए अलॉटेड कैडर के किसी जिले में ट्रेनिंग हासिल करना होता है। इस दौरान वह फील्ड से जुड़े काम सीखते हैं और प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस हासिल करते हैं। 6 महीने के बाद उन्हें वापस से SVPNPA में दूसरे चरण की ट्रेनिंग के लिए आना होता है, जिसमें उन्हें प्रोफेशनल और पर्सनल दोनों प्रकार के व्यवहार के लिए तैयार किया जाता है। बता दें कि सभी आईपीएस अफसर के लिए ट्रेनिंग के सभी चरण पूरे करना अनिवार्य होता है। किसी भी चरण को मिस नहीं कर सकते हैं। आईपीएस अफसर को पोस्टिंग से पहले 2 साल 2 महीने की ट्रेनिंग पूरी करनी होती है। ट्रेनिंग के दौरान उन्हें 35,000 रुपये हर माह सैलरी भी दी जाती है। ट्रेनिंग पूरी करने के बाद अफसरों को अलग अलग जिलों में तैनात किया जाता है। आशा करते हैं कि दी गई जानकारी आपको जरूर पसंद आई होगी। जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करें। फिर मिलते हैं किसी और नई रोचक जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।